बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा सात का विज्ञान विषय का अध्याय बारह, पादपों में जनन। बच्चों, इस पाठ को हमने पिछले वीडियो में कंप्लीट कर लिया था और इस भाग में करेंगे हम इसके अभ्यास प्रश्न। तो जल्दी से आप अपने कॉपी और पेन लेकर तैयार हो जाइए। चलिए बच्चों, शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है बच्चों कि रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यहाँ पर हमें कुछ रिक्त स्थान दिए गए हैं और सही शब्दों से हमें उन रिक्त स्थानों को भरना है। तो पहला कथन है यहाँ पर कि जनक पादप के कायिक भागों से नए पादप के उत्पादन का प्रक्रम डैश कहलाता है। क्या कहलाता है बच्चों? जब भी जनन की प्रक्रिया पौधे के कायिक भागों से हो रही है तो उसे हम क्या कहते हैं? कायिक प्रवर्धन कहते हैं। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा बच्चों? ये प्रक्रिया क्या कहलाती है? कायिक प्रवर्धन कहलाता है। जब भी यहाँ पर क्या हो रहा है, जनन जो है वो कायिक भागों से हो रहा है, नया पौधा जो बन रहा है वो किसी पौधे के कायिक भाग से बन रहा है तो उसे हम कायिक प्रवर्धन कहते हैं। नेक्स्ट है बच्चों, ऐसे पुष्पों को जिनमें केवल नर अथवा मादा जनन अंग होता है डैश पुष्प कहते हैं। तो बच्चों, हमने पढ़ा था कि वे पुष्प जिनके अंदर नर जनन अंग या केवल मादा जनन अंग ही उपस्थित होता है उन्हें हम क्या कहते हैं? एक लिंगी पुष्प कहते हैं। तो क्या आ जाएगा बच्चों यहाँ पर? एक लिंगी पुष्प कहते हैं। नेक्स्ट है, पराग कणों का उसी अथवा उसी प्रकार के अन्य पुष्प के पराग कोश से वर्तिकाग्र पर स्थानांतरण का प्रक्रम डैश कहलाता है। तो बच्चों, हमने पढ़ा था कि पराग कणों का वर्तिकाग्र पर स्थानांतरण क्या कहलाता है? परागण कहलाता है। क्या आ जाएगा यहाँ पर कि यह प्रक्रम परागण कहलाता है। नेक्स्ट है, नर और मादा युग्मकों का युग्मन डैश कहलाता है। बच्चों, लैंगिक जनन में क्या होता है? नर और मादा युग्मकों का संलयन होता है और इस प्रक्रम को हम कहते हैं निषेचन। तो क्या आ जाएगा यहाँ पर कि नर और मादा युग्मकों का जो युग्मन होता है उसे हम क्या कहते हैं? निषेचन कहते हैं। नेक्स्ट है, बीज प्रकीर्णन डैश डैश और डैश के द्वारा होता है। तो बच्चों, हमने पढ़ा था कि प्रकीर्णन के द्वारा बीज जो होते हैं वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंच जाते हैं और किस किस के द्वारा होता है? यह होता है पवन के द्वारा। इसके अलावा जल के द्वारा भी क्या होता है? बीजों का प्रकीर्णन होता है। और इसमें आ जाएगा बच्चों, जंतुओं के द्वारा भी क्या होता है? बीज जो होते हैं वो प्रकीर्णित होते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंच जाते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट है, अलैंगिक जनन की विभिन्न विधियों का वर्णन कीजिए, प्रत्येक का उदाहरण दीजिए। तो बच्चों, हमने अलैंगिक जनन की अलग अलग विधियां पढ़ी थी। कौन कौन सी थी? कायिक प्रवर्धन, मुकुलन, विखंडन और इसके अलावा बीजाणु निर्माण। तो सबसे पहले हम देखते हैं बच्चों कायिक प्रवर्धन। क्या पढ़ा था हमने इसमें कि पौधा जो है वो कायिक भागों से क्या होगा? जनन करेगा, यानी कि कायिक भाग जो होंगे उनको जब हम अलग कर देंगे तो उससे नए पौधे का निर्माण यहाँ पर हो जाएगा। कौन कौन से पौधों में होता है बच्चों? गुलाब, आलू, पत्थर चट्टा आदि में क्या होता है? पौधे के कायिक भागों के द्वारा नए पादप का निर्माण हो जाता है। दूसरी विधि थी बच्चों मुकुलन। मुकुलन में क्या होगा कि जो जनक है उसके अंदर मुकुल का निर्माण होता है और ये जो मुकुल है वो जनक से अलग हो जाता है और नई कोशिका का निर्माण यहाँ पर कर लेता है। क्या होता है बच्चों, इसमें जनक में मुकुल या कली का निर्माण होता है और ये जनक कोशिका से विलग होकर परिपक्व हो जाता है। इसका उदाहरण क्या हो जाएगा बच्चों, यीस्ट के अंदर क्या होता है, मुकुलन के द्वारा अलैंगिक जनन होता है। नेक्स्ट है बच्चों खंडन। खंडन में क्या होता है, जनक कोशिका जो है वो दो या अधिक खंडों में विभक्त हो जाती है और प्रत्येक खंड नई कोशिका का निर्माण कर लेता है। किसमें होता है बच्चों खंडन? शैवाल के अंदर खंडन के द्वारा अलैंगिक जनन होता है। नेक्स्ट है बीजाणु निर्माण। इसमें क्या होगा बच्चों, बीजाणुधानी के अंदर बीजाणुओं का निर्माण होता है और ये बीजाणु क्या करेंगे, अंकुरित होकर नए जीव का निर्माण कर लेते हैं। उदाहरण हम देखें तो कवक और फर्ण आदि में इन बीजाणुओं के द्वारा अलैंगिक जनन होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है पादपों में लैंगिक जनन के प्रक्रम को समझाइए। तो बच्चों हमने पढ़ा था कि जो लैंगिक जनन की प्रक्रिया होती है उसमें क्या होता है, नर और मादा युग्मकों का संलयन होता है और यह प्रक्रिया निषेचन कहलाती है और इस निषेचन के परिणाम स्वरूप युग्मनज का निर्माण होता है और ये युग्मनज क्या करता है, आगे नए जीव में विकसित हो जाता है। बच्चों हमने पढ़ा था कि पौधों के अंदर जो पुष्प है वो क्या है, पौधे का जनन भाग है और इसके अंदर पुंकेसर और स्त्री केसर दो जनन अंग पाए जाते हैं। जो पुंकेसर है उसके अंदर परागकणों का निर्माण होता है, जबकि मादा युग्मक का निर्माण किसमें होगा, बीजांड के अंदर होता है। तो क्या लिखेंगे बच्चों हम यहाँ पर कि लैंगिक जनन में नर और मादा युग्मकों के संलयन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं बच्चों, निषेचन कहते हैं। और इस निषेचन से क्या बनता है, युग्मनज का निर्माण होता है और ये युग्मनज क्या करता है, नए जीव का विकास करता है। बच्चों पौधों के अंदर पुंकेसर और स्त्री केसर दो जनन अंग पाए जाते हैं, जिनमें क्या होगा, परागकणों का और अंडाशयों का निर्माण यहाँ पर होता है। यानी कि क्या है, इस पुंकेसर के अंदर तो परागकण बनेंगे और स्त्री केसर के अंदर क्या पाया जाता है, अंडाशय पाया जाता है, जिसमें क्या होते हैं, एक या एक से अधिक बीजांड उपस्थित होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, अलैंगिक और लैंगिक जनन के बीच प्रमुख अंतर बताइए। तो बच्चों हमने पढ़ा था कि जो अलैंगिक जनन होता है उसमें क्या होता है, एक ही जनक से नए जीव की उत्पत्ति होती है और यहाँ पर बीजों का निर्माण भी नहीं होता है। जबकि जो लैंगिक जनन की प्रक्रिया होती है इसमें दो जनक की आवश्यकता होती है, नर और मादा की, और इस प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप बीज का निर्माण भी होता है। तो क्या क्या अंतर हो जाएंगे बच्चों इसमें कि जो अलैंगिक जनन है इसमें एक ही जनक के द्वारा नए जीव की उत्पत्ति होती है, जबकि लैंगिक जनन में क्या होता है, नर और मादा जनन के द्वारा क्या होगा, नए जीव की उत्पत्ति होती है। नेक्स्ट है बच्चों ये अलैंगिक जनन जो है उसमें क्या होगा, जो जनक हो, नया पौधा जो होगा वो जनक की यथार्थ प्रतिलिपि होता है, जबकि लैंगिक जनन में ऐसा नहीं होता है। लैंगिक जनन में क्या होगा कि जो नए जीव होंगे ये जनक से कुछ भिन्न होते हैं। अलैंगिक जनन में क्या होगा बच्चों? विशेष जनन अंगों की आवश्यकता नहीं होती है, यानी कि पौधे के कायिक भागों से ही क्या हो जाता है, नए जीव का निर्माण यहाँ पर हो जाता है, नए पौधे की उत्पत्ति हो जाती है। जबकि लैंगिक जनन में विशेष नर और मादा जनन अंगों की आवश्यकता होती है। पुष्प में हमने देखा था कि पुंकेसर और स्त्रीकेसर दो जनन अंग इसमें पाए जाते हैं। इसके अलावा बच्चों अलैंगिक जनन के द्वारा बीज का निर्माण नहीं होता है, जबकि लैंगिक जनन में क्या होता है, बीज का निर्माण होता है। अलैंगिक जनन किस किस में होता है बच्चों? यीस्ट में, कवक में, इसके अलावा गुलाब, आलू आदि पादपों में भी क्या होता है, अलैंगिक जनन पाया जाता है। जबकि लैंगिक जनन किस में होता है? जंतुओं में, कीटों आदि के अंदर लैंगिक जनन पाया जाता है। तो बच्चों ये हो गए अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन में अंतर। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट है बच्चों, किसी पुष्प का चित्र खींचकर उसमें जनन अंगों को नामांकित कीजिए। तो बच्चों यहाँ पर हमने पुष्प का एक चित्र बनाया है, इसमें हम जनन अंग देखें तो बच्चों जो नर जनन अंग है वो क्या है, ये जो पुंकेसर है ये इसका नर जनन अंग है और इसके अंदर दो भाग होते हैं। ऊपर वाला जो भाग है वो कहलाता है बच्चों परागकोश, और ये जो तंतुनुमा संरचना है इसे हम कहते हैं पुतंतु। इस परागकोश के अंदर परागकणों का निर्माण होता है। वहीं पर अगर हम मादा जनन अंग देखें तो बच्चों ये क्या है, ये इस पुष्प का मादा जनन अंग है, जिसमें सबसे ऊपर की ओर क्या है, वर्तिकाग्र स्थित होता है और उसके नीचे जो नली समान संरचना है उसे क्या कहते हैं, वर्तिका कहते हैं। और इसका निचला हिस्सा जो होता है वो थोड़ा फूला हुआ होता है, जिसे क्या कहते हैं बच्चों, अंडाशय कहते हैं। और इस अंडाशय के अंदर एक या अधिक बीजांड उपस्थित होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, स्वपरागण और परपरागण के बीच अंतर बताइए। तो बच्चों हमने पढ़ा था कि स्वपरागण क्या होता है, जब एक पुष्प के परागकण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं तो उसे क्या कहते हैं, स्वपरागण कहते हैं। जबकि परपरागण में क्या होगा, एक पुष्प के परागकण जो हैं वो दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं। तो क्या अंतर हो जाएगा बच्चों इसमें कि स्वपरागण में क्या होगा, इसमें एक पुष्प के परागकण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिरते हैं, जबकि परपरागण में क्या होता है कि परपरागण में एक पुष्प के परागकण उसी पादप के किसी अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिरते हैं। दूसरा अंतर क्या है कि यह केवल द्विलिंगी पुष्पों में ही पाया जाता है, यानी कि स्वपरागण तभी हो पाएगा जब पुष्प कैसा हो, द्विलिंगी हो, तभी क्या होगा, उसी पुष्प के परागकण जो है वो उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंच सकते हैं। जबकि जो परपरागण है ये एक लिंगी और द्विलिंगी दोनों प्रकार के पुष्पों में पाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, पुष्पों में निषेचन का प्रक्रम किस प्रकार संपन्न होता है? तो बच्चों क्या होती है निषेचन की प्रक्रिया? नर युग्मकों का मादा युग्मक के साथ में संलयन क्या कहलाता है, निषेचन कहलाता है। और इस प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप युग्मनज का निर्माण होता है। तो क्या लिखेंगे बच्चों हम कि परागण की प्रक्रिया के बाद वर्तिकाग्र पर पहुंचे परागकण का अंकुरण होता है, जिसके फलस्वरूप क्या होगा कि जो नर युग्मक है ये पराग नलिका की सहायता से मादा युग्मक तक पहुंचता है। और उसके बाद में क्या होता है, यहाँ पर नर तथा मादा युग्मक संलयित होकर युग्मनज का निर्माण करते हैं। और ये जो नर और मादा युग्मकों का संलयन है, यही प्रक्रिया क्या कहलाती है बच्चों, निषेचन कहलाती है। तो इस तरह से पौधों में निषेचन की प्रक्रिया संपन्न होती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट है, बीजों के प्रकीर्णन की विभिन्न विधियों का वर्णन कीजिए। तो बच्चों, हमने पढ़ा था कि बीजों का प्रकीर्णन जो है अलग अलग प्रकार से हो सकता है। यह पवन के द्वारा हो सकता है, जल के द्वारा हो सकता है या फिर जंतुओं के द्वारा हो सकता है। तो क्या लिखेंगे बच्चों हम कि कुछ पादपों के बीज कैसे होते हैं? पंख युक्त होते हैं, हल्के होते हैं या फिर रोमयुक्त होते हैं, जो क्या करते हैं? हवा के साथ में उड़कर सुदूर स्थानों तक चले जाते हैं। उदाहरण देखें हम इसके तो सहीजन, घास, सूरजमुखी आदि के अंदर क्या है? बीज जो है बहुत ही हल्के हैं, पंख युक्त या रोमयुक्त होते हैं और हवा के द्वारा ये एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुँच जाते हैं। इसके अलावा कुछ बीजों में प्रकीर्णन जो है वो जल के द्वारा होता है। इन बीजों में क्या होता है? इनके जो आवरण होते हैं ये स्पंजी अथवा तंतुमय होते हैं। उदाहरण है, हम देखें तो क्या हो जाएगा इसका उदाहरण? नारियल। नारियल के अंदर क्या होगा? जो फल है या बीज जो है वो जल की सहायता से एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुँच जाता है। इसके अलावा बच्चों जो जंतु हैं वो भी इन बीजों को प्रकीर्णित करते हैं। तो इनमें प्रकीर्णन किसके द्वारा होगा? जंतुओं के द्वारा। जो कांटेदार बीज होते हैं इनके अंदर क्या होता है? हुक जैसी संरचनाएं होती है, जिससे क्या होगा? ये बीज जंतुओं के शरीर से चिपक जाते हैं और जंतु जब एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचता है तो ये बीज भी उनके साथ में दूसरे स्थान पर पहुंच जाते हैं। उदाहरण क्या होंगे बच्चों इसके? यूरेना और जेंथियम आदि के अंदर बीज कैसे होते हैं? कांटेदार होते हैं। इसके अलावा बच्चों कुछ पौधों के अंदर क्या होता है? फल जो है वो झटके के साथ में फटता है और उसके अंदर स्थित जो बीज होते हैं वो भी दूर तक प्रकीर्णित हो जाते हैं, यानी कि पौधे से दूर जाकर गिर जाते हैं। किसमें बच्चों? एरंड और बालसम आदि जो पौधे हैं इनके अंदर फल क्या होगा? झटके के साथ में फट जाएगा और उसके अंदर जो बीज स्थित है वो प्रकीर्णित हो जाते हैं। तो इस तरह से जो है अलग अलग विधियों के द्वारा बीजों का प्रकीर्णन होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, कॉलम ए में दिए गए शब्दों का कॉलम बी में दिए गए जीवों से मिलान कीजिए। यहाँ पर हमें कुछ शब्द दिए गए हैं और कॉलम बी में हमें कुछ जीव दिए गए हैं और इनका सही मिलान हमें करना है। तो क्या होगा बच्चों? सबसे पहले दिया है कली या मुकुल। तो कली या मुकुल का निर्माण किसमें होता है बच्चों? यीस्ट में होता है। यीस्ट जो है वो मुकुलन के द्वारा अलैंगिक जनन करता है। नेक्स्ट है बच्चों आंख। तो आंख किसमें उपस्थित होती है बच्चों? आलू के अंदर आंख उपस्थित होती है। नेक्स्ट है खंडन। तो खंडन किसके में होता है बच्चों? स्पाइरोगायरा में खंडन के द्वारा अलैंगिक जनन होता है। नेक्स्ट है पंख। तो पंख किसमें होंगे बच्चों? जो मैपिल का बीज है इसके अंदर पंख उपस्थित होते हैं। नेक्स्ट है बीजाणु। तो बीजाणु किसमें उत्पन्न होते हैं? जो डबल रोटी की फफूंद है वो बीजाणु निर्माण के द्वारा अलैंगिक जनन करती है। बीजाणु का निर्माण होता है और ये बीजाणु क्या करते हैं? अलैंगिक जनन के द्वारा नए कवक जाल का निर्माण यहाँ पर कर लेते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। अगला प्रश्न है, सही विकल्प पर राइट का निशान लगाइए। प्रश्न दिया गया है, पादप का जनन भाग होता है उसका पत्ती, तना, मूल और पुष्प। तो क्या हो जाएगा बच्चों इसका सही उत्तर? पुष्प जो है वो किसी पादप का जनन भाग होता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट है, नर और मादा युग्मक के युग्मन का प्रक्रम कहलाता है निषेचन, परागण, जनन और बीज निर्माण। तो बच्चों हमने पढ़ा था कि लैंगिक जनन में क्या होता है, नर और मादा युग्मकों का संलयन होता है और यह प्रक्रिया क्या कहलाती है, निषेचन कहलाती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट है, परिपक्व होने पर अंडाशय विकसित हो जाता है बीज में, पुंकेसर में, स्त्री केसर में और फल में। तो बच्चों हमने पढ़ा था कि जब निषेचन की प्रक्रिया हो गई है तो अंडाशय क्या होगा, परिपक्व होगा और फल में विकसित हो जाता है और पुष्प के जो अन्य भाग होते हैं ये मुरझाकर नीचे गिर जाते हैं। तो अंडाशय किसमें विकसित होता है, फल में विकसित हो जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट है, बीजाणु उत्पन्न करने वाला एक पादप जीव है। बच्चों बीजाणु किसमें उत्पन्न होंगे, गुलाब में, डबल रोटी का फफूंद, आलू या अदरक। तो जो डबल रोटी का फफूंद है इसके अंदर क्या होता है बच्चों, बीजाणुओं का निर्माण होता है। बीजाणुओं के द्वारा ये फफूंद जो है वो अलैंगिक जनन करती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट है, ब्रायोफिलम अपने जिस भाग द्वारा जनन करता है वह है तना, पत्ती, मूल या पुष्प। तो बच्चों ब्रायोफिलम के अंदर किसके द्वारा होता है जनन, पत्ती के द्वारा होता है। पत्ती के जो किनारे हैं उसके गर्त में कलिकाएं उपस्थित होती है और जब भी पत्ती किसी आर्द्र भूमि में गिर जाती है तो जो कलिकाएं होती है विकसित होकर नए पादप का निर्माण यहाँ पर कर लेती है। तो किसके द्वारा होगा यहाँ पर जनन, पत्ती के द्वारा। चलिए बच्चों यहाँ पर हमारे अभ्यास प्रश्न कंप्लीट हो गए हैं। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में हमने जो भी बातें की है वो आपने अच्छे से समझी होगी और इन अभ्यास प्रश्नों को अपनी कॉपी में नोट भी कर लिया होगा। तो बच्चों मिलेंगे हम अगले वीडियो में अगले पार्ट के साथ। तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए।